दोस्तों, आज की सबसे बड़ी अपडेट भारत, फ्रांस और फ्रांस के Rafale fighter jet को लेकर आ रही है। पिछले कल फ्रांस की डसॉल्ट एविएशन को राफेल का इतना बड़ा ऑर्डर मिला है जितना बड़ा ऑर्डर उसे आज तक नहीं मिला। और यकीन मानिए, अगर भारत नहीं चाहता तो फ्रांस को कभी भी इतना बड़ा ऑर्डर नहीं मिल पाता। दरअसल हुआ क्या है कि साल उन्नीस सौ चौरानवे में फ्रांस की डसॉल्ट एविएशन ने दुनिया के सामने अपने Rafale fighter jet को प्रेजेंट किया था, जिसे साल 2001 में फ्रांस ने पहली बार अपनी एयरफोर्स में शामिल करके इसे फाइटर जेट होने का पूर्ण दर्जा दे दिया। लेकिन लाख कोशिशों के बावजूद भी फ्रांस के राफेल को कोई भी देश खरीदने के लिए तैयार नहीं था। लेकिन साल 2011 में भारत वो पहला देश बना था जिसने अपने 2011 के एमएमआरसी टेंडर में फ्रांस के राफेल को फाइनल राउंड के लिए सिलेक्ट किया था, जिसके बाद भारत ने russia और अमेरिका के फाइटर जेट्स को रिजेक्ट करके फ्रांस के राफेल को खरीदने तक का मन बना लिया था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली भारत उस वक्त राफेल को तो परचेज नहीं कर पाया, लेकिन इससे फ्रांस और राफेल को रातों रात एक बड़ी मीडिया कवरेज पाने का मौका मिल गया। उस वक्त पूरे वर्ल्ड मीडिया में बस यही डिस्कस किया जा रहा था कि आखिर भारत ने फ्रांस के राफेल में ऐसा क्या देख लिया जो उसे अमेरिका और russia के फाइटर जेट्स में दिखाई नहीं दिया। भारत की वजह से जो पॉपुलैरिटी राफेल को मिली थी, उससे राफेल को 14 सालों के बाद पहली बार साल 2015 में इजिप्ट के रूप में अपना पहला विदेशी खरीदार मिला, जिसने फ्रांस से एक साथ 30 Rafale fighter jet खरीदे। और इस तरह से भारत की वजह से पहली बार 14 सालों से वीरान पड़ी डसॉल्ट एविएशन का खाता खुला था। और उसके बाद एक और मुस्लिम देश कतर ने भी फ्रांस से 25 Rafale fighter jet खरीदे। और आखिरकार साल 2016 में भारत सरकार ने भी फ्रांस से तकरीबन उनसठ हजार करोड़ में 36 Rafale fighter jet की एक डील साइन की थी। और एक बार फिर राफेल को पूरी दुनिया में काफी बड़े लेवल पर कवर किया जाने लगा था। भारत की वजह से एक बार फिर राफेल को परचेज करने का सिलसिला पूरी दुनिया में शुरू हो गया। साल 2018 में Greece ने भी फ्रांस को 18 राफेल के ऑर्डर दिए, जिसमें फ्रांस ने 12 सेकेंड हैंड और 6 ब्रांड न्यू राफेल Greece को सप्लाई किए। और फिर Greece के बाद United Arab Emirates ने सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए फ्रांस को एक साथ 80 Rafale fighter jet के ऑर्डर लिखवा दिए। और जब से भारत ने अपनी Navy के लिए अमेरिका के f 18 superhornet और russia के MiG को रिजेक्ट करके फ्रांस के rafale m को परचेज करने का फैसला किया है, तब से ये सिलसिला एक बार फिर से शुरू हो गया। हाल ही में फ्रांस से निकलकर आई एक खबर के अकॉर्डिंग भारत के राफेल के प्रति बढ़ते इंटरेस्ट को देखकर दुनिया भर के और भी कई देश फ्रांस से राफेल परचेज करने की इच्छा जता रहे हैं। और अब पहली बार सऊदी अरब ने भी भारत के नक्शे कदमों पर चलते हुए अमेरिका के फाइटर जेट को रिजेक्ट करके फ्रांस के राफेल को परचेज करने का फैसला किया है। और सऊदी अरब का यह ऑर्डर राफेल के आज तक के सबसे बड़े ऑर्डर्स में से एक होगा, जिससे रिलेटेड यूरेशियन टाइम्स के एक न्यूज आर्टिकल का स्क्रीनशॉट आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग सऊदी अरब और डसॉल्ट एविएशन के बीच 100 से लेकर 200 राफेल जेट खरीदने के ऊपर बातचीत स्टार्ट हो चुकी है। सऊदी अरब का ये प्लान है कि वो अपनी फाइटर जेट फ्लीट को मॉडर्नाइज करके उसमें से अमेरिका के पुराने फाइटर जेट्स को रिटायर करेगा और उनकी जगह फ्रांस के Rafale fighter jet को शामिल करेगा। फ्रांस का एक राफेल सऊदी अरब को तकरीबन 150 मिलियन डॉलर्स का पड़ेगा। उस हिसाब से ये डील तकरीबन 150 बिलियन डॉलर्स की होने वाली है, जो कि डसॉल्ट और फ्रांस के लिए अभी तक का सबसे बड़ा जैकपॉट होगा। हालांकि अभी के लिए सऊदी एक साथ इतना बड़ा ऑर्डर नहीं देगा, बल्कि वो एक एक करके अपनी फ्लीट को रिटायर करेगा और उसके बाद जरूरत के हिसाब से अलग अलग फेस में राफेल का ऑर्डर देगा और सऊदी का पहला ऑर्डर शायद अगले महीने ही राफेल को मिल भी जाएगा। सऊदी अरब के अलावा खबर तो ये भी है कि कतर भी अब दोबारा से फ्रांस को 24 राफेल के ऑर्डर देने वाला है और वो भी अगले दो से तीन महीनों में अपना ऑर्डर फ्रांस को रजिस्टर करवा देगा। डसॉल्ट एविएशन के चीफ का कहना है कि ये सब भारत की वजह से ही मुमकिन हो पाया है, क्योंकि पहले दुनिया भर के देशों में सिर्फ अमेरिका और russia के फाइटर जेट्स को ही जगह दी जाती थी, लेकिन भारत ने उस कल्चरल कस्टम को तोड़कर फ्रांस के राफेल को डिफेंस मार्केट में एक नई जगह दिलवाई है और शायद जल्द ही भारत भी अब दोबारा डसॉल्ट एविएशन को rafale m का ऑर्डर दे सकता है। हालांकि हमारा तो यही मानना है कि राफेल के बाद अब भारत को ऐसा ही मैजिक अपने tejas fighter jet के ऊपर भी दिखाना चाहिए और भारत को अपने tejas fighter jet के एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने पर ध्यान देना चाहिए। खैर, आपको क्या लगता है, क्या वाकई में राफेल की सफलता के पीछे भारत का हाथ है या फिर नहीं? कमेंट करके जरूर बताना और जाने से पहले Asv Knowledge चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।